Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम बात करने वाले हैं ज्वालामुखी के बारे में, या हम कहें कि volcano के बारे में। राइट, तो इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चंस आते हैं उन्हें हम करने की कोशिश करेंगे। इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं आते हैं, लेकिन जो एक स्ट्रक्चर से बेस्ड क्वेश्चन आते हैं और एक आप लोगों को फर्स्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कि भारत में जो सक्रिय ज्वालामुखी है वो कौन सी जगह पे है। तो अंडमान द्वीप समूह में आपका बैरन द्वीप में ये पाया जाता है। तो जो आपका अंडमान आइलैंड्स हैं उनमें एक आइलैंड है बैरन नाम का, बैरन। ऑलराइट, तो बैरन नाम के द्वीप में क्या पाया जाता है? सक्रिय ज्वालामुखी इंडिया में पाया जाता है। अब इसके अलावा जो है आप लोगों को याद रखना है कि ज्वालामुखी क्रेटर में तो इसमें जो मुख है, आप लोग एक बार पिक्चर देख लीजिए, आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएंगी। जो ये वाला पार्ट है आप लोगों का, उसे क्या कहा जाता है? ज्वालामुखी क्रेटर कहा जाता है, ये वाला पार्ट, ठीक है, इसे। और अगर इसमें पानी भर जाए तो इसको क्रेटर झील बन जाती है वहाँ पे, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और जो ये आप लोगों को ऊपर स्पेस दिख रहा है, इसी को ज्वालामुखी छिद्र बोलेंगे, या हम इसको बोल सकते हैं कि volcano होल बोल सकते हैं इसको आप लोग, छिद्र मीन्स होल। और इसके अलावा जो है ये जो सेंटर में ये है आप लोगों का, इसे कहेंगे हम ज्वालामुखी पाइप। और इसे हम क्या कहते हैं, वो हम शंकु कहते हैं। शंकु का मतलब होता है आप लोगों का इस तरह से जो ये इस तरह से जो भी चीज़ बनेगी उसे आप शंकु कहेंगे। तो शंकु का मतलब होता है इंग्लिश में कोन, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पिक्चर से समझ में आ जाएंगी। अब बात आती है कि लावा, लावा क्या चीज़ होती है। लावा होता है जो अंदर भरा हुआ रहता है, उसे तो हम क्या कहते हैं, लावा कहते हैं। और मैग्मा जो है उसे बाहर की तरफ, जब लावा बाहर निकल जाए तो उसे हम मैग्मा कहते हैं। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। एक तो लावा हो गया जो अंदर है आप लोगों का, एक जो बाहर निकल गया उसे क्या कहेंगे हम लोग, मैग्मा कहते हैं। उसके अलावा आप लोग याद रख सकते हैं कि जो यहाँ से ये निकलती है, इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। एक तो सल्फर डाइऑक्साइड होती है, तो सल्फर डाइऑक्साइड और उसके अलावा जो सबसे ज़्यादा इसमें होता है वो होता है आपका जलवाष्प, जो है आपका जलवाष्प। जलवाष्प आप लोगों का 80% होता है। तो अब आप लोग अगर इसका भी माइंड मैप बनाने की कोशिश करेंगे तो volcano हो गया, तो यहाँ से आपका बैरन, आप लोगों को बैरन नाम याद रखना है कि अंडमान निकोबार जो है आइलैंड में है। 80% इसमें आप लोगों का वो जलवाष्प है, एस ओ टू निकलती है। इसके अलावा जो है क्रेटर जो जगह है वो आप लोगों को याद होना चाहिए, और होल जो है, और जो कोन बनता है, कोन क्या होता है। उसके अलावा हम लोगों ने पाइप जो याद किया था कि volcano पाइप जो है बीच में से, तो इतनी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। तो बैरन द्वीप, क्रेटर, कोन, आ, ये हो गया आपका होल। और हाँ, एक चीज़ है आप लोगों का लावा, लावा क्या होता है और मैग्मा क्या होता है। तो होपफुली ये इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप लोग इजीली कर पाएंगे कि एट्टी परसेंट क्या होता है, एस ओ टू का क्या लेना देना है इससे। ठीक है, मैग्मा जो है वो चट्टानों पर पिघला हुआ रूप है। ठीक है, तो मैग्मा क्या है आप लोगों का, पिघला हुआ रूप। यहाँ पे शायद मैंने आप लोगों को लावा और मैग्मा का जो है वो उल्टा बता दिया है। आप लोगों को मैग्मा याद रखना है कि जो मैग्मा होता है वो आप लोगों का अंदर होता है। ठीक है, मैग्मा आप लोगों का क्या होगा, अंदर होगा, अंदर जो गला हुआ रहता है, पिघला हुआ भाग, और जब वो बाहर निकल जाता है तो लावा बन जाता है। ठीक है, लावा, तो लावा हवा, इस तरह से याद रखेंगे आप। लावा हवा मीन्स जब वो बाहर आ जाता है हवा में तो वो लावा बन जाता है। इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। टाइप्स ऑफ volcano आप लोग देख सकते हैं इसमें, लेकिन इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो है आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस। जैसे आ जाता है कि डाइक क्या होता है, तो जो अंदर की साइड जो आ, आप लोगों की एक स्ट्रक्चर बन जाता है ज्वालामुखी के अंदर की साइड, वो आप लोगों का क्या बनता है, उसे हम डाइक कहते हैं। कॉल्डेरा, कॉल्डेरा भी क्या है, कॉल्डेरा जो है वो ज्वालामुखी से रिलेटेड है और कॉल्डेरा झील भी बनती है आप लोगों की। ये कौन सा महाद्वीप है जहाँ एक भी ज्वालामुखी नहीं है, तो ऑस्ट्रेलिया में आप लोगों का नहीं है। सर्कल ऑफ फायर किसे कहा जाता है, ये आप लोगों का प्रशांत महासागर वाले एरिया को सर्कल ऑफ फायर कहा जाता है। लैकोलिथ, लैकोलिथ ज्वालामुखी से रिलेटेड है और लैकोलिथ, फैकोलिथ ये जो हैं ये चट्टानों के प्रकार हैं आप लोगों के। पेल्स टीयर की उत्पत्ति कब होती है, ये ज्वालामुखी उद्गार के टाइम होती है, मीन्स जब ज्वालामुखी बाहर निकलता है। ज्वालामुखी में सबसे ज़्यादा क्या निकलता है, जलवाष्प निकलता है आपका अस्सी परसेंट, लेकिन उसके साथ में कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन भी निकलती है। विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी जो कहाँ पाए जाते हैं, वो नई नए जो मोड़दार पर्वत है वहाँ पे पाए जाते हैं। और अगर हम नए पर्वतों के बारे में बात करें तो नए पर्वत और पुराने पर्वत, इसका डिफरेंस आप लोगों को जो पृथ्वी की संरचना है और उसका भूगर्भिक इतिहास है उसके बारे में जब हम बात करेंगे तो आपको समझ में आएगा। प्रशांत महासागर चारों तरफ से स्थित ज्वालामुखी की पेटी को क्या कहा जाता है? इसे अग्नि श्रृंखला कहा जाता है या आप कह सकते हैं फायर चेन इसको कहा जाता है। लंबे समय तक शांत रहने के पश्चात विस्फोट होने वाला उसे सुषुप्त ज्वालामुखी कहा जाता है। मीन्स अगर काफ़ी टाइम तक क्या है शांत कोई ज्वालामुखी है और अचानक से वो फटे और फिर वो बंद हो जाए और फिर काफ़ी टाइम बाद वो फटे, तो उसे हम सुषुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। नेक्स्ट है कि प्रकृति का सुरक्षा वाल्व भी जो कहा जाता है वो ज्वालामुखी को कहा जाता है। जैसे कि आप लोगों ने देखा प्रेशर कुकर होता है, प्रेशर कुकर में एक वाल्व लगा रहता है कि अगर आ, ये फट गया और बाहर निकल गया जो भी था प्रेशर कुकर के अंदर, तो प्रेशर कुकर बच जाता है। इसी तरह से अगर ज्वालामुखी फटता है तो बाहर निकल जाता है, और अगर ये अंदर ही अंदर रहा तो एक दिन पृथ्वी ही फट जाएगी। तो इस इस वजह से प्रकृति का सुरक्षा वाल्व इसे कहा जाता है। और अगर कोई लगातार किसी ज्वालामुखी से बाहर उद्गार निकलते हैं या फटता रहता है तो उसे हम जागृत ज्वालामुखी कहते हैं। क्रेटर और कॉल्डेरा आकृतियाँ किससे संबंधित है? तो मैंने जैसा बताया आप लोगों को, क्रेटर और कॉल्डेरा ये झील भी बनती है क्योंकि जहाँ पे फटते हैं उसके बाद वहाँ पे कुछ स्पेस बन जाता है, तो दोनों क्या है आप लोगों के ज्वालामुखी से संबंधित है। कोटोपैक्सी, कोटोपैक्सी कहाँ पर है? कोटोपैक्सी आप लोगों का इक्वाडोर में है। ज्वालामुखी से की सक्रियता अधिक पाई जाती है जापान में, और संसार में सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पर है? वो जगह आप लोगों की है किलायू। अगर हम पायरोक्लास्टिक्स के बारे में बात करें तो तत्व शैल के टुकड़े और लावा से रिलेटेड होता है। अब हिंदी में अगर आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, लेकिन अगर इंग्लिश में आएगा पायरोक्लास्टिक्स तो जो लावा बाहर निकल जाता है, लावा जब बाहर निकलता है तो वहाँ पे जो चीज़ें टुकड़े गिरे रहते हैं लावा को हम क्या कहते हैं, उसी को पायरोक्लास्टिक्स कहा जाता है। पेल्स हेयर, पेल्स हेयर किस प्रकार के ज्वालामुखी हैं? ये हवाई तुल्य होते हैं। और क्रेटर जो हैं मुख्यतः किस आकृति के होते हैं? जो क्रेटर झील बनती है वो इस तरह से बनती है आप लोगों की, वो शंकु आकार बनती है, ठीक है, इस तरह से। कौन सी गैस ज्वालामुखी उद्भेदन के समय नहीं निकलती है? तो ऑक्सीजन उस टाइम नहीं निकलती है, SO2 निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कोटोपैक्सी, तो याद रखिएगा कि कोटोपैक्सी, कोटोपैक्सी सबसे ऊंची जगह पर सक्रिय ज्वालामुखी है। वाली जगह कौन सी आपकी? कोटोपैक्सी। पृथ्वी की सतह के नीचे जो द्रवीभूत शैल होता है तो मैग्मा, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि पृथ्वी के अंदर जब तक वो गला हुआ रहता है तो उसे क्या कहते हैं हम? मैग्मा। और जब वो हवा में निकल जाता है तो लावा बन जाता है, हवा लावा, ठीक है, इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ, light house of Mediterranean sea कहते हैं?
तो मेडिटेरियन सी आप लोगों को पता चल जाएगा जब मैं वर्ल्ड का मैप जब आप लोगों को सिखाऊंगा या बताऊंगा, तो धीरे-धीरे आपको, आप लोगों को ये चीज़ें अपने आप याद हो जाएंगी। तो मेडिटेरियन सी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो मेडिटेरियन सी स्ट्रॉम्बोली, उसको क्या कहा जाता है? Light house of Mediterranean sea. Fossa Magna क्या है? तो फॉसा मैग्ना एक ज्वालामुखी का नाम है। एयरबस ज्वालामुखी कहाँ है? ये अंटार्कटिका में है। अब अंटार्कटिका आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि अंटार्कटिका कहाँ पर है। Mount Etna, Mount Etna Sicily, बस इसको इसी तरह से करना है। माउंट एटना की सिसकियाँ, तो सिसिली में है ये। विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में है? ये इटली में है आपका। मोनोलोवा जो है वो प्रसुप्त ज्वालामुखी का है, उदाहरण है। तो मौन रहता है, प्रसुप्त मीन्स, अ, बिल्कुल बंद, सोया हुआ। विश्व में अनुमानतः कितने सक्रिय ज्वालामुखी है? तो वह आपके 50, मीन्स अभी तक जो एक्टिव वॉल्केनोज हैं वो 50 हैं। स्ट्राम्बोली एंड एटना, ठीक है, Etna Italy, Etna Italy Stromboli, ठीक है। लौकी, लौकी कहाँ पे है? आइलैंड, आइसलैंड, तो आइसलैंड की लौकी, ठीक है, आइस की लौकी मीन्स बर्फ़ की लौकी बनी हुई है। तो आप लोगों ने देखा होगा बर्फ़, तो बर्फ़ की लौकी जो है वो है आप लोगों की कहाँ पे? लौकी ज्वालामुखी। देमवेन ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? ये ईरान में है। देवमेंद, देमवेंद। अल्तुर्ग ये जॉर्जिया में है। अरासत आर्मेनिया में है। मा, मा रेनियर ये ज्वालामुखी अमेरिका में है। माउंट रेजल ज्वालामुखी कनाडा में है। कटमई ज्वालामुखी आप लोगों का अलास्का में है। कोटोपैक्सी ये इक्वाडोर में है, तो कोटोपैक्सी आप लोगों को ध्यान रखना है, हाईएस्ट है इसलिए। फ्यूजियामा अपने लोगों को पता चल जाएगा ये जापान में है। क्राकाटोआ ये इंडोनेशिया में है, क्राकाटोआ इंडोनेशिया, क्राकाटोआ देख चुके हैं हम। सेंटा हेलेना, सेंटा हेलेना आपका अटलांटिक महासागर है में है, इसको अंध महासागर भी कहा जाता है। उत्तरी अटलांटिक और, अ, दक्षिणी अटलांटिक ये दोनों के दोनों मैंने आप लोगों को मैप में बताए हैं, अच्छी तरीके से आप लोगों को याद रखना है। किलीमंजारो तंजानिया में है, तो ये किलीमंजारो भी आप लोगों को याद रखना, पूछा जाता है कई बार। मेरू ज्वालामुखी किस देश में है? केनिया में है। धसाव और अन्य कारण से हुआ ज्वालामुखी का जो अत्यधिक विस्तार कहलाता है वो कॉल्डेरा कहलाता है। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि ये क्रेटर झील बन जाती है छोटी सी इस तरह से, लेकिन कॉल्डेरा जो है थोड़ा सा बड़ा धसाव के कारण बनता है। जो ज्वालामुखी का वर्गीकरण है, क्लासिफिकेशन है, किसने किया था? वो लैक्रोई ने किया था।
यहाँ पे कुछ आप लोगों के लिए जो इम्पोर्टेंट है अब वो है आप लोगों का कि जो batholith, laccolith, phacolith, lopolith, dyke, sill, स्कंद और वृत्त स्कंद हैं, ये किस चीज़ के उदाहरण हैं? तो ये अंतर्वर्ती भूस्थल आकृतियाँ हैं। कहने का मतलब है कि जो ये आकृतियाँ हैं ये कुछ इस तरह से बनती हैं आप लोगों की, ये इस तरह से। तो इनके नाम रखे हुए हैं कि वो कौन सा किस तरह से बनेगा, कोई एस टाइप का बनता है तो इस तरह से। तो ये जो स्ट्रक्चर्स बनते हैं पृथ्वी के, बैथोलिथ, ये लैकोलिथ, तो इन्हें आप लोगों को याद रखना है कि ये किससे रिलेटेड है आप लोगों की, आ, एक स्ट्रक्चर है ये आप लोगों के, ठीक है। उत्थित भू आकृतित और निमज्जित भू आकृतित किसके उदाहरण है, ये आप लोगों को याद नहीं रखने की ज़रूरत है इतना ज़्यादा, लेकिन ध्यान ध्यान आपको जैसे ज्वालामुखी के मुख को क्या कहते हैं, उसको क्रेटर कहा जाता है। और अमेरिका के किस राज्य में क्रेटर में जल भरने से क्रेटर झील बन गए, वो ओरेगन है। और स्पेनिश भाषा में कोल्डेरा का क्या अर्थ होता है, वो कड़ाह या कड़ाही, इस तरह से कड़ाही जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कोल्डेरा, ठीक है। तो ये इतने इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हैं, आप लोगों को चीज़ें पता होनी चाहिए volcano के बारे में। तो मिलते हैं अगले टॉपिक में।